हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ वो बिल्कुल छोटे छोटे जो kids होते हैं उनके लिए, जो अभी पेंसिल होल्ड करना सीख रहे हैं, अभी उन्हें पेंसिल भी होल्ड करना नहीं आता है। आज मैं जो वीडियो लेके आई हूँ वो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। इससे आपको बहुत इजी वे में बच्चों को हम पेंसिल होल्ड करना और बच्चों को लिखना कैसे सिखाएं वो इस वीडियो में हम देखेंगे। Okay, so let's start. Alphabet. Okay, अभी छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी उन्हें पेंसिल होल्ड करनी नहीं आती है, इसलिए हम उन्हें पेंसिल होल्ड करना सिखाएंगे और पेंसिल और उनको राइटिंग वर्क कैसे करना है। तो अभी उनको तो पेंसिल होल्ड करना है। फिर देखिए, ये मैंने डॉट से पूरी वर्कशीट रेडी की है, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, टू इयर्स के, थ्री इयर्स के, उन बच्चों के लिए ये वर्कशीट है। ओके, जो अभी नर्सरी में है, फर्स्ट स्टेप वो बढ़ा रहे हैं अपनी स्टडी में। तो देखिए, आप पहले ऐसे टेस्ट करके बनाइए, ऐसे पॉइंट रखकर पूरी वर्कशीट रेडी कीजिए। फिर उनको पेंसिल होल्ड कर कर उनको इन पर पूरा लाइन करने के लिए बोलिए बच्चों को, छोटे बच्चों को, ठीक है। तो देखिए, जैसे ए, ए है, ए फॉर उनको मालूम है, ओरली बच्चों को सभी को मालूम है कि ए फॉर क्या होता है, Apple. ए फॉर क्या होता है, Apple. आप ऐसे अट्रैक्टिव वर्कशीट बनाइए और कलर्स का यूज कीजिए, ठीक है। कलर्स बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करते हैं। तो देखिए, A for apple. Apple किस कलर का होता है? रेड कलर का। किस कलर का होता है Apple? रेड कलर का। देखिए, अब आप ऐसे बच्चों को बताइए कि ये ट्रेस करें, जो हमने डॉट्स रखे हैं उनको उसी पर कलर से ऐसे देखिए इस तरीके से ट्रेसिंग करेंगे और अट्रैक्टिव लगेगा उनको कि कलर से आप करवाइए बच्चों को। A for apple, B for ball, C for cat. जो डॉट्स हमने लगाए हैं उन्हीं डॉट्स पे उनको कलर से ट्रेस करने के लिए बोलिए। Okay, D for dog, E for elephant, F for fish. ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम आएगी लेकिन आप बच्चों को बार-बार ऐसे प्रैक्टिस करवाइए। फिर आप डिफरेंट कलर का यूज कीजिए। ओके, हमने फर्स्ट लाइन किस कलर से लिए? रेड कलर से। सेकंड लाइन हम किससे लेंगे? Green. This is a green colour. G for grapes, H for horse, I for ice cream, J for jug, K for kite, L for lion. ठीक है, इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट कलर का यूज कीजिए और बच्चों को इसमें कलर से ट्रेस करने के लिए बोलिए। M for monkey, N for nose. आपकी नोज कहाँ है? सभी अपनी नोज टच करिए। N for nose, O for orange, P for parrot, Q for queen, R for rose. R for rat भी होता है, रैट मीन चूहा। ठीक है, इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का यूज कीजिए, जिससे बच्चों को बहुत अट्रैक्टिव वर्कशीट लगेगी और उनको करने में बहुत इंटरेस्ट आएगा और वो बहुत खुश होते हैं। S for sun, T for toothbrush. Toothbrush करते हैं ना मॉर्निंग में। U for umbrella, V for van, W for watch. Okay, अब हम किस कलर का यूज करते हैं, करेंगे? ये पिंक कलर था, अब हम ब्लू कलर का यूज कर रहे हैं। X for Xmas tree, Y for yak, Z for zebra. देखा, हमारे सारे ALPHABET कंप्लीट हो गए हैं। हमने कितने डिफरेंट कलर्स का यूज किया है ना, बहुत अच्छे अच्छे कलर्स का किया है ना। इसी तरीके से आपको घर में बार-बार प्रैक्टिस करनी है और इससे क्या बच्चों को पेंसिल भी होल्ड करना आ जाएगा। हमें पेंसिल होल्ड करने वाले ऑब्जेक्ट लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप बच्चों को घर में ही पेंसिल होल्ड करना सिखाएं। अभी बहुत मार्केट में ऑब्जेक्ट्स आए हुए हैं, आप उनका यूज़ ना करें। आप बच्चों को खुद बार-बार प्रैक्टिस कराएं, बच्चे बहुत ईजी वे में ये ABCD लिखना सीख जाएंगे। ओके, थोड़ी सी हमें मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसे ही वर्कशीट रेडी करके बच्चों को बार-बार प्रैक्टिस कराएं। आप देखेंगे आपको रिजल्ट पॉजिटिव ही मिलेगा। Thank you.